नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों चाहे कोई कितना भी लालस क्यों न दे चाहे कोई आपकी शामने कितना भी जिद क्यों न करे प्रंच दोस्वों आई शाम से आपको ये बातों को भूल कर भी नदरंदाज नहीं करना है और ना ही दोस्तों इने अपने जुनकाल में कभी अपनाना है जिहां दोस्तों और कुछ एशे नियम है जिने आपको आशाम से अपने जुनकाल में बिल्कुल ही धाल लेनी है दोस्तों इन सबी से आप शिवी के जुनकाल में जो बड़े महत्पुन बदलाव होने वाले है दोस्तों सुनकर आप शिवी के खोस उड़ जाएंगे जिहां दोस्तों आप शिवी को बता दी कि आज की है वीडियो आप शिवी के जुनकाल करिए कोई एशी वीडियो नहीं है जिन से आपका देनिक दिंचरिया का वातारवन ही पता चलेगा दोस्तों इन से आने आवाला आपका पूरा भश ही बदल जाएगा जो उनकाल में आप कोई भी गलती नहीं करेंगे और जो भी दुश्मन आपके पीछे लगे हैं जो भी द्यत्ती लोग आपके पीछे लगे हैं आपके कारियों में बधाएं आपके कारियों में जो अरतिने डालती हैं जो आपको आगे बढ़ने नहीं देना जाते हैं जो आपको हमेशा आपके रास्तों में मुशिवत खड़ वाली है इनके अनुशार हम आपको कुज यसे नियम बताने वाले हैं। जनीं अगर 2023 आप अपने ञेंगे दोस्तों एक़ीन मानिए आप खुवी की जोन काल में आपकी ये एक द belief दुनिया बन जाएगी। जनी में पाने के लिए आप दिन रात शंकर्ष करते ही दोसों के शारी चीजे अब आपके कदमों में होने वाली है जी हां दोसों दोसों एक परगार्षे एक शब्दों में कहें तो दोसों आज का यह विडियो आप शिबी के किश्मत के ताले की चाबी होगी जिने अगर आप तक बिल्कुल ही ध्यांश दिखना है कि दोसों आप शिबी को बता दें कि हमने बहुत शारी वीडियो में यह बात कही है कि आप वीडियो को अंत तक दिखिएगा जह दोसों कुछ लोग वीडियो को आदे जुरुद देखके छोड़ देते ही और बाद में फिर कमेंट करत हैं कि गुरुजी यह बात हमें शमज में नहीं तो दोस्तों आप शिबी को बता दें कि हर बातों का शमाधान इसमें है हर शवालों को जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा प्रंतु आपको करना क्या है अपने जूनकाल के महत्मुन शमी मैसी थोड़ा शशमय निकाल क इस वीडियो को देना है और इन्हें ध्यांशी से देखना है इन्हें अच्छी तरीके से शमजना है जियां दोस्तों तब ही आप शारी शमशाओं का शमधान प्रात कर पाएंगे जियां दोस्तों शुप देखने शेही नहीं होगा दोस्तों आपको हर बातों को शमजना हो लोग आपको परिशान करते हैं आपके उपर एशिक रियाएं करते हैं जिनसे आपको बहुत ज़्यादा मुश्यवितों का शामना करना पड़ता है जिनसे आपके कारी बनते बनते बिगड़ जाते हैं दोस्तों एक प्रकार्शे के हैं आपकी जिवनकाल की शारी शमश्याओ का श्मदान, आज के इस एक वीडियो में लेकर आए हैं। दोस् Stunden, शारी बातें आपको बहुती विस्तार तरिकेशे हम बाताने वाले हैं। तो दोस्थ वीडियो को अंततक देखना अब आपका दाइत होगा। तो आधे दोस्थ वीडियो को प्रारम करते हैं। उश्य पहले दोस्तों सरपर्थम जो भी माता लक्षमी के शच्चे भगते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुलाइक जरूरी किजेगा और दोस्तों कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन शच्चे हिर्दे भावशी जै माता दी जै शुनिदेव जरूरी लिखेगा दोस्तों आपके दिल से की गई एक फुकार दोस्तों देवकूंड में बेठे शबी इश्वर के पास से लिजाएंगे तो दोस्तों सच्चे हिट देभावशे जरूर लिखेगा और चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल ही किजेगा कि दोस्तों इस चैनल ने बहुत शारे लोग जुड़े हैं जिने हमारी उपर बहुत ज़्यादा बिश्वास है जिने इश्वर के उपर बिश्वास है तो दोसों और आपको भी इश्वर के उपर विश्वारश है तो दोसों जरूर ही चैनल को सबस्क्राइब केजिएगा तो ऐधोसों बात करती हैं आपके जीवनकाल के शबशे महत्पुन विशे की बारे में जी हां दोसों दोस्टों आप शिवी को बिता दे कि आपका जीवन पिछले कई शिमे से बहुत गंबी रहुस्ता में चर रहा है पिछले कई शिमे से आप बहुत शारी कारियों को एक्षाथ कर रहे हैं जिया दोस्तों और पिछले कईशे में से आपको बहुत जादा मुश्यूवितों का शामना करना पड़ा है। दोस्तों बहुत शारी बाते हैं आपके जुनकाल में जुड़े। जिने अगर हम कहने लग जाएं तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। लेकिन दोस्तों सिधा और श्रह शब्दों में कहें तो दोस्तों पिछले कईशे में से आप थोड़ा सा परिशान चल रहे हैं। कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा परिशान चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों हम आपको बता दी कि इन परिशानियों के पीछे, आपके जुनकाल में इन दुखों के पीछे, इन शकड़ों के पीछे तीन चीज़ों कहां थे। जिहां दोस्तों, पहला है कर्म, दूसरा है द्यात़् दुष्वन, दूस्तों, तिसरा है आपके इश्वर के प्रती लगाव। आपको उनका खामयाजा बहुती बुरा भूत ना पड़ता है और दोस्व आप पिछले कईशी में से यहाद देख भी रहे हैं तो दोस्व अब आपको अपने जुनकाल में आज शाम से ही ये नियम क्यों पालन करने हैं और आज शाम से ही आपके जुनकाल में कौन सी गरहों क इत्ति बनने वाली है, शब से पहले दोस्वों हम उनके विशे के बारे में बात करते हैं, दोस्वों आप शिवी को बता दें कि आज शाम से आज शिवी के कुंडली में तीन बड़े योग बनने जा रहे हैं, जिनी में दोस्वों आज शिवी के जिवनकाल के करमों का उदे ह होने का सब्षे महत्पुन मौका है जी हाँ दोसों दोस्टन वे कहते हैं कि काम तो शब को करता है लेकिंससही का शीच समय पर जो भी काम को करता है उन्हें का काम शफल होता है इक डूसनी आप श्राम से जो तीडरह का श्वव्योग बना है दोस्टन इंसमेगर आप इन बातों का ध्यान रख लेंगे तो दोस्तों आप शुभी का जीवन धन्य होने शे परिपुर्न होने शे कोई भी इंचान कोई भी दुनिया की ताकत रोक नहीं शक्ती जेहां दोस्तों दोस्तों आप शुभी के बिदा दें कि आद शाम से ब्रम लक्षमी नाम का शिव्योग आप शिवी के कुंडली में दस्तक देने वाले हैं जिन के कारण दोसों शीदे शीदे माता लक्षमी का शीरबाद आप शिवी को प्राप्त होगा और माता लक्षमी का शाया तो आपके जुनकाल में पिछले कहिशे में से चल रहे हैं लेकिन दोस्तों आपके ही गलत आचरन के बज़शे आपके ही गलत बहवार के बज़शे आपको इनका शक्ती का हैशास नहीं हो पा रहा है जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों केशी आपको इनका हैशास होगा आखिर आप कौन शी गलतियां कर रहे हैं और आखिर अब आपको कौन शी कारी करने हैं ताकि दोस्तों आपको मां का ये शक्ति का अभाश हो जाए और जो उनकाल में जो भी परिशानियां हैं जो भी शंकट है चाहे आपके कर्मों श्याय हो, चाहे दुश्मन खड़े करे हो, दोस्वों शबी के शबी दूर हो जाएंगे, जिहां दोस्वों, शब से पहले दोस्वों आप शबी को बता दें, कि आज शाम से माता लक्षमी और वगवान शिंदेब आप शबी के उपर प्रशन होने वाले हैं, कि दोस्वों शुकर गरक इस्तती शुब है, ब्रहम लक्षमी नाम का शुब्योगाप शिबी के कुंडली में दस्तक देने वाले हैं, तो दोस्वों इसे यहां शाबित होता है कि माता लक्षमी आपके कुंडली में आपके जुनकाल में प्रेशन हैं, कर्म आपके इन्हें याद करके आप बहुत शारी अच्छे कारी भी कर रहे हैं, जिनका फल आपको अब अच्छा मिलने वाला है। जिनकाल में कुस बातों का ख्याल रखना बहुत ज्यादा आवश्य होगा। जिनकाल में जो भी एशिक रिकलाब हो रहे हैं। कर्म से जुड़ा नहीं है। इन्हें हमारे कर्म खराब हो शकते हैं। इनसे हमारा फ्यूचर आने वाला शमें बहुत तीर दुछ परभाव को लेकर आशकता है। तो दोस्तों एशे में आप उन शभी कारियों को आश यही अपने जुनकाल में त्याग करने का प्रण ले ले। दोस्तों यही आपकी जुनकाल के शबशी बड़ा मंत्र होगा। जिहां दोस्तों कोई भी चीज अगर आपकी जुनकाल में आपको जहर के शमा लग रहा है। और उस जहर को आप जानकर अपने अंदर रख रहे हैं। तो दोस्तों यह आपकी जुनकाल की बड़ी गलती है तो दोस्तों अपने जुनकाल में आप इन बातों का ध्यान रखेगा शाथी दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि अब गरहों की जो शुब इस्तिती बनने वाली है इनमें दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान तो रखना ही होगा दोसों आप शुब को बता दे कि आपके शुकर गरह यश में मजबूत होने वाले हैं जिनसे दोसों आप शुब की कुडली में आज शाम से धन बैभव एशो और आम मिलने वाला है जिया दोसों शुंदरता आपकी बढ़ने वाली है दोसों शमाज में आपका अकर्षन दोसों कहने का तत्परिया है कि अब आपके धन से जुड़े जो भी शमिशा है वे शभी शमाप्त होने वाली है माधा लक्षमी के शिरवाशी आपके रुके हुए काम अब बनने वाले हैं जिस जेतर में आपने पेशे इन्वेश्ट के थे दोसों उनमें आपको लाब के म प्रवराम की जिन्दगी अब आप जीने वाले हैं दोसों अब आपके चेहरे में एक अलगी शुंदरता होगी आपके आँखों में एक अलगी चमक होगी जो कि दोसों आपको आकरशन का कैंदर बना देगा शमाज में आप जहां भी जाएंगे वहाँ पर शब लोग आपक भी को बता दी कि ये शब अगर आपके जुनकाल में हो तो दोसों आपको बिलकुल ही किशी को गलत शलाह नहीं देना है अगर आपको लोग किशी कारी को लेकर पूछ रहे हैं किशी कारी को लेकर आपको शमान दे रहे हैं तो दोसों उन्हें भी आपका यही दाय तो होता ह कि आप उन्हें अच्छी शलाही दें दोस्व इंशे आपकी कर्मों का जो प्लड़ा है वह भारी होगा इसलिए दोस्व हमने यह बात पहली भी कहा आपको कि अब आपको बूरे कर्मों की तरफ नहीं जाना है जिहां दोस्व शादिशाद दोस्व आपको बता दें कि यश मे जो शनिक इतती है आपके राशिश लाभाव में होने वाला है यानि कि दोस्व अब आपको अति अनुशाशित यह बनाएगा जिहां दोस्व अब आप हर नियम को पालन करने की शक्ति आपके अंदर आएगी और दोस्व शमेशे पहले आपको जिम्यदारी तो देगा लेक दोस्व वह इतियाज बन जाएगा जिहां दोस्व लेकिन एश्यक कामों में आप शाहत के शात आगे बढ़ते रहेगा कि दोस्तों पिछले कईश में से आपकी जुनकाल में बहुत शारी परिशानियां आई है दोस्तों बहुत शारी मुश्वपत आप शबे के जुनकाल में आई हैं लेकिन दोस्तों आपने उनमें कभी भी डगमगाई नहीं है दोस्तों आपने हर परिशानियों का शामना शाहस के साथ किया है और दोस्तों यही शब चीजे हैं यही शब गुन है जो कि दोस्तों आपको शबी राश्यों से अलग बनाती है शबी राश्यों से बहतर बनाती है दोसों आपकी जुनकाल में अब शंगर्ष खत्म होने वाले हैं बहदर शंगर्ष के बाद अब आपको एशा इना मिलेगा कि दोसों समाज में आप जो है एक अलगी पहचान बना पाएंगे जिहां दोसों आप शिवी को बता दें कि अब आपके जो बुद्धी है उनमें एक अलगी शक्ती होगी सूचने की शमता आपकी बढ़ने वाली है दोसों आपको बता दें कि अचानक शे आपको एशे खुश्यों की प्राप्ति हो झाएंगी जैसे दोसों मानो शमतकार्षी हो गई है लेकिन दोस्वों ये शब आपकी अच्छे करमों का फल होगा और दोस्वों आपकी अच्छे गरहों की स्थिती होगी जी हां दोस्वों इसलिए गरहों की स्थिती को बहतर बनाने के लिए आपको कुछ उपायों को भी करना चाहिए जी हैं दोसों ये उपाय आप शिविक को अपने जुनकाल में कभी भी गरहों की स्थिती खराप नहीं होने देगा और दोसों इनसे आपको गरहों का भी शुब फल हमेशा प्राप्त होते रहेगा तो दोसों आपको कौशे कार करना चाहिए ताकि दोसों गरहों की जो इस्तिती है उनमें आपको शुब फल प्राप्त हो तो दोसों इन बातों को अब आप बिलकोली ध्यान से शुनिएगा जिहां दोसों जो लोग पैर घशीट कर चलते हैं उनका राहु खराब हो जाता है जिहां दोसों अपने जुनकाल में अब आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि जब भी आप चलते हैं घशे शुब उटकर एक भी कदम चलते हैं या फिर कहीं भी आप नए कार की शुरु बात करते हैं दोसों एक प्रकार्श के हैं अपने जुनकाल में आप कभी भी कोई शुब कार करने चल रहे हैं तो दोसों पैर को घशीट कर नहीं चलना है दोसों इनसे राहु खराब हो जाता है और जो भी कार आप करने जा रहे हैं जो भी कार की शुरुवात करने जा रहे दोसों वो कार विफल हो जाता है तो दोसों आपको राहों को वहतर बनाने के लिए ये बातों का ध्यान अपने रिनकाल में अब रखना ही होगा जे दोसों दुस्तरा जो चीज है वह है दोसों आप कहीं भी कपड़े इदर उदर ना फैकें दोसों बातरू में पानी विखरा कर ना रखें अगर पानी गिर जाए तो दोसों ने शमेड देना चाहिए उन्हें शाप लेना चाहिए और दोस्व अपने बातरूम में कभी भी आपको कपड़े इधर उदर नहीं फेकने है बातरूम में पानी बिखरा कर नहीं रखना है दोसों इससे चंदरमा अच्छा फल नहीं देता है और दोसों चंदरमा खराब हो जाए तो दोसों जुनकाल में बहुत शारी विपधाय आने लगती है नशिब का जो दुवार है वह बंध होने लगता है दोसों कपड़े की जेशी रोन गई तो दोसों आपके जुनकाल में एशे ही दुख के दिन आने लगते हैं तो दोसों इन बातों का ध्यान रखिएगा दोसों शाति शात आपको अगला बता दे कि बाहर से आकर अपने चपल जूते मोजे इदर उदर फेंकना नहीं है उन्हें शही जगप पर रखना है जो दोसों इन शे आपको शत्रू बहुत ज़्यादा प्रिशान करते हैं दोसों आप देखी रहे होंगी कि पिछले कईश में श्याप शुबिक जुनकाल में बहुत शारीशे तांत्रिक किरियाएं भी लोग करवा रहे हैं जिनसे आपके उपर उनका बुरा अश्यर देखने को मिल रहा है दोसों आप यह बातें भी देख रहे होंगे कि पिछले कईश में से शत्रू आपको बहुत ज़्यादा प्रिशान कर रहा है कारियों में आपको शफल होने देना नहीं चाहते हैं तो दोसों इन बातों का ध्यान रखिएगा दोसों अगला जो है राहू और शनी ठीक अगर फल नहीं देता है जब आपके बिस्तर फैला हुआ रहेगा बिस्तर पर जो भी कपड़ी है वो इधर के उधर रहेंगे चादर कहीं होंगी तक या कहीं होगा दोसों अगला है चीक कर बोलने शे शनी आपका खराब हो जाता है यानि कि दोसों क्रोध में भी आपका मंगल खराब होता है और चीक कर बोलने शे शनी भी खराब होते हैं दोसों आप इन बातों का जरूर ही ध्यान लगें हर बातों को नरम लहजे से बात करें खास कर दोस्तों जब आप कोई नया काम की बात कर रहे हैं आपिर नय किसी शुरुआत की बात कर रहे हैं तो दोस्तों उन बातों में आपको नहीं चिकना है नहीं चिलना नहीं दोस्तों शाथे शाथ बुजरों के आशिरबात से घर में शुक्षमर्दी बढ़ती है शाथे इन शे आपके गुरू तो अच्छा होगा ही, शाती आपके घर में शुक्य शमर्दी बढ़ेगी, कारियों में शुफलता बढ़ेगा, शाती दोसों इनसे धन की जो आवग है, वो भी बढ़ता है, तो दोसों इन बातों का ध्यान रखें, शाती शात दोसों बुद्ध और ग खराब हो जाते हैं, यदि आप किशी को गाली के देते हैं या फिर गाली के शोकिन हैं, तो दोस्वों बुढ़ापे में भी बिस्तर पकड़ने के लिए आप तयार रहें, दोस्वों बहुत शारी शमज़ा हैं, आपके यह दो शब्द दे सकती हैं, तो दोस्वों अभिशे आप ध्यान रखेगा इंशे आपके आने वाले जुभष होगा, दोस्वों वो बहुती बहतर होगा, और आपको हर कारियों में शब्दा मिलेगी, हर छेतर में आपके शम्म्र्ण बढ़ेंगे, दोस्वों बहुत शारी चीज़ आपके कुछ उपाई को करने शशी बिंजा दोस्टों गर आप इन बातों का ध्यान रख लेते हैं तो दोस्टों यकीन मानिए आपके जुनकाल में जो भी परिशानिया चल रही है जो भी आपके समश्याएं चल रही है दोस्टों वे शबी शिवमात हो जाएंगी शादे शाद शाद दोस्टों आपको एक बात बता दे दोसों हमेशा आपको भगवान के शम प्रहनया है, पुजापाट करना है, दोसों भक्ती में जिन्दगी में आपके अंदर आने वाले बहुत शारी नकार्तमक ख्याल दूर हो जाते हैं, जिन से आप गलत कारी करने की कभी सोचते तक नहीं है, तो दोसों अपनी जुनकाल में अब आपको भक्ती भाव में जुड़ कर ही रहना है, जिन दोसों पुजापाट से पहले आपको कुछ बातों का शंकल्प लेना है, जिन दोसों शंकल्प लेने की बिदी हम आप शेबी को बता दी, कि हमारे हिंदू Śास्त्रों की नुशार कि शिबीकार की शिदी के लिए क जी गई कोई भी पुजा या पिर नुष्ठान से शुरू करने से पहले अनुष्ठान के शुरू करने से पहले ही शंकल्प लिया जाता है। यथा शक्ती जो भी पुजा कर रहे हैं वह नाम बोलें पुजा पाठ कर रहा हूँ है परमपिता परमेश्वर इसमें कोई गलती हो तो शमा करें और मुझ पर और मेरे परिवार पर अपनी किर्पार्दिष्टी बनाई रखें। जिवन काल के लिए बहुत ज़्यादा महत्पूर रहा होगा। दोस्तों गर आपको आज के वीडियो प्रशन आया तो दोस्तों वीडियो को जरूर ही लाइक कीजिएगा। इनशे हमारा मनोबल बढ़ता है शाती चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस यही मत्पूर जनकारियों के लिए धन्यवाद आपका आने वाला शमय शुबहो मंगल मैहो।